हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम Jagdeep है और ये जो वीडियो सीरीज़ है इसमें हम बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस के बारे में। पिछले वीडियोस में हमने बात की इंडिफरेंस कर्व्स के मीनिंग्स, उनके डायग्राम्स और मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन के बारे में। इस वीडियो से हम डिस्कस करेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ इंडिफरेंस कर्व्स। बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही ये वीडियो सीरीज़ ख़त्म होंगी मैं इस टॉपिक से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उन पे नोट्स और क्विजेस रिलीज़ करूँगी, ठीक है। और इन टॉपिक्स में जो छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं जिन पे बड़े वीडियोस नहीं बन सकते, वो कॉन्सेप्ट्स आपको मेरे INSTAGRAM चैनल पे मिल जाएंगे। आप मेरा INSTAGRAM चैनल भी फॉलो कर लीजिए, ठीक। तो बच्चों बढ़ते हैं आगे लेक्चर में। तो जैसा कि मैंने पहले बताया, हम इस बार प्रॉपर्टीज़ ऑफ इंडिफरेंस कर्व्स जो हैं वो स्टडी कर रहे हैं। तो पहली प्रॉपर्टी जो इंडिफरेंस कर्व्स की है वो ये है कि भाई इंडिफरेंस कर्व्स जो हैं ये downward sloping होते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टी को डिटेल में स्टडी करने से पहले एक छोटा सा रिकैप कर लेते हैं। तो इंडिफरेंस कर्व पे हर एक पॉइंट कंज्यूमर को same level of satisfaction provide करता है, ठीक है। पर वो same level of satisfaction consumer को कैसे मिलेगी? कुछ ऐसे। अब हमें पता है कि कंज्यूमर के पास दो कमोडिटीज़ होंगी, है ना। सो कंज्यूमर को एक कमोडिटी के यूनिट्स की कंजम्पशन कम करनी पड़ेगी ताकि वो दूसरी कमोडिटी की कंजम्पशन बढ़ा सके, कुछ इस तरह से कि उसकी टोटल सेटिस्फैक्शन जो है वो सेम रहे, ठीक है। इसीलिए इंडिफरेंस कर्व जो है ये downward sloping होता है, क्योंकि ये जो सिस्टम है ये सिस्टम आपको सिर्फ एक downward sloping कर्व में ही मिलेगा। एक बार हम कर्व देख लें कैसा दिखता है इंडिफरेंस कर्व। सो ये हमारा इंडिफरेंस कर्व है। यहाँ पे हमने वाई एक्सिस पे चॉकलेट्स ले रखी हैं, एक्स एक्सिस पे पिज़्ज़ा स्लाइसेस ले रखे हैं, ठीक है। तो ये हमारे पिछले वीडियो के ही एग्जाम्पल्स हैं जिन्हें हम यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं, ओके। ये जो है ये हमारा इंडिफरेंस कर्व है, इसे हम लेबल करते हैं IC। अब कंज्यूमर के पास यहाँ दो कॉम्बिनेशंस हैं, कॉम्बिनेशन ए और कॉम्बिनेशन बी। कॉम्बिनेशन ए में कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है सी चॉकलेट्स और पी पिज्ज़ास, ठीक है। उसी तरह से कॉम्बिनेशन बी में कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है C one chocolates and P one pizza. So जब हम यहाँ पे देखते हैं कंज्यूमर कॉम्बिनेशन ए से जब कॉम्बिनेशन बी पे आ रहा है तो उसने अपने चॉकलेट्स की जो कंजम्पशन है वो कम कर दी है सी से सी वन तक, और उसकी वजह से अब वो पिज़्ज़ा की स्लाइसेस जो हैं ज़्यादा कंज्यूम कर पा रहा है पी से पी वन तक, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ है, चॉकलेट्स की कंजम्पशन कम हुई है, पिज़्ज़ा की स्लाइसेस की कंजम्पशन बढ़ गई है।
इसीलिए जो यूटिलिटी है इस कंज्यूमर की वो सेम है। और ये जो सिस्टम है ये सिर्फ इस डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व पे ही आपको मिलेगा। ठीक, अब काफ़ी सारे बच्चे ये सोच रहे होंगे कि सिर्फ डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व ही क्यों हो, दूसरे भी तो स्लोप्स हैं, उनमें भी हम एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। बेशक देख सकते हैं, इनफैक्ट अभी देख लेंगे, है ना। So can an indifference curve have a different slope? तो मान लेते हैं अब हमारा जो इंडिफरेंस कर्व है ये एक वर्टिकल कर्व है, वर्टिकल यानी कि parallel to Y axis. So ये बन गया हमारा indifference curve parallel to Y axis, और इसमें कंज्यूमर है इस पॉइंट पे जो कि है पॉइंट ए। ठीक है, पॉइंट ए पे कंज्यूमर सी चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है और पी पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम कर रहा है। ठीक, अब अगर कंज्यूमर अपनी कंजम्पशन चेंज करता है, ए से बी पॉइंट पे जाता है, ठीक है, सो बी पॉइंट पे कंज्यूमर अब चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है सी वन, पर पिज़्ज़ा स्लाइसेस अब भी पी हैं। तो पॉइंट बी में क्या हुआ है, कंजम्पशन ऑफ चॉकलेट्स कम हो गई पर पिज़्ज़ा की कंजम्पशन उतनी ही है। तो इस केस में कंज्यूमर की जो यूटिलिटी है वो चेंज हो गई। इसीलिए हमारा indifference curve can never be parallel to Y axis. ठीक है, अब हम लेते हैं सिनेरियो जहाँ पे हमारा इंडिफरेंस कर्व जो है पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। ठीक है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस कुछ ऐसा दिखेगा, ये बन गया हमारा इंडिफरेंस कर्व। और मान लो ये हमारा पॉइंट ए है जिस पे इतने पिज़्ज़ा स्लाइसेस खाए जा रहे हैं और इतने चॉकलेट्स खाए जा रहे हैं। ठीक है, अब अगर कंज्यूमर दोबारा से पॉइंट बी पे जाता है, ठीक है, सो पॉइंट बी पे अब consumer P one pizza slices consume कर रहा है और चॉकलेट्स अभी भी सी हैं, है ना। तो क्या हुआ है, चॉकलेट्स का कंजम्पशन जो है वो तो सेम रहा बट पिज़्ज़ा स्लाइसेस का कंजम्पशन बढ़ गया। तो कंज्यूमर के पास जो यूनिट्स थे, जो नंबर ऑफ कमोडिटीज़ जो वो कंज्यूम कर रहा था, यूनिट्स ऑफ टू कमोडिटीज़, वो इस कॉम्बिनेशन में ज़्यादा है ए के कंपैरिजन में। दैट मीन्स इस कॉम्बिनेशन पे यूटिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी, है ना। अब कंज्यूमर फिर से ज़्यादा सेटिस्फैक्शन गेन करेगा क्योंकि अब वो पहले से ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है। पर ये तो पॉसिबल नहीं है ना। हमने क्या पढ़ा था फर्स्ट स्लाइड में, हमने ये पढ़ा था कि भाई अगर एक कमोडिटी की कंजम्पशन बढ़ानी है तो दूसरे की कम करनी ही पड़ेगी, पर यहाँ तो रूल चेंज हो गया, इसीलिए यूटिलिटी भी बढ़ गई और हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट जो स्लाइड पे था वो भी वॉयलेट हो गया कि भाई एक ही इंडिफरेंस कर्व पे अगर दो पॉइंट्स लाई करते हैं तो वो सेम सेटिस्फैक्शन देंगे, पर यहाँ पे तो सेम सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रही, यहाँ पे तो सेटिस्फैक्शन चेंज हो गई। इसीलिए एक indifference curve parallel to X axis भी नहीं होगा।
नेक्स्ट जो स्लोप है वो है upward sloping curve, upward sloping curve, ठीक है। ये हो गया हमारा अपवर्ड स्लोपिंग इंडिफरेंस कर्व। और मान लो ये हमारा पॉइंट है पॉइंट ए, तो सी और पी भाई मैंने मिटाए नहीं, वो पिछले सेक्शन से सेम चल रहे हैं। ये रहा हमारा यूनिट्स कंज्यूम्ड ए का, ठीक है। सो अब ए में कंज्यूमर क्या कंज्यूम कर रहा है, सी कंज्यूम कर रहा है और पी कंज्यूम कर रहा है, ठीक। अब मान लो वो कॉम्बिनेशन बी यूज़ कर रहा है, कॉम्बिनेशन बी मान लो यहाँ पे है, ठीक है। तो अब कॉम्बिनेशन बी में सी वन चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है और P one pizza slices consume कर रहा है, है ना। सो बी में अब क्या हुआ, सी वन चॉकलेट्स और पी वन पिज़्ज़ा स्लाइसेस। अब हम यहाँ पे देखें तो चॉकलेट्स का कंजम्पशन भी बढ़ गया, पिज़्ज़ा का भी बढ़ गया, है ना। बी में इस कंज्यूमर का चॉकलेट का कंजम्पशन भी बढ़ गया और पिज़्ज़ा का कंजम्पशन भी बढ़ गया। तो क्या इसे सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलेगा यहाँ पे? कभी भी नहीं, क्योंकि अब इसके पास ज़्यादा यूनिट्स है कंज्यूम करने के लिए, तो इसका लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन इंक्रीज़ होगा, यानी कि यूटिलिटी जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि यूटिलिटी हमेशा इंक्रीज़ ही होती है, डिक्रीज़ भी हो सकती है। मान लो अब ये पॉइंट आर पे आ गया, ठीक है। सो पॉइंट आर पे भाई इतनी चॉकलेट्स हैं और इतने पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं, सी टू और पी टू, है ना। सो पॉइंट आर पे इसकी कंजम्पशन क्या रह गई, C two and P two. अब ए और बी दोनों के कंपैरिजन में अगर हम देखें तो चॉकलेट्स की कंजम्पशन भी कम हो गई और पिज़्ज़ा की कंजम्पशन भी कम हो गई, तो इसके पास अब पहले से कम कमोडिटीज़ हैं, कम यूनिट्स हैं जो वो कंज्यूम कर रहा है, है ना। तो यूटिलिटी यहाँ पे गिर गई, तो यूटिलिटी यहाँ पे कम हो गई। फिर से हमारा रूल वायलेट हो गया ना। रूल क्या कह रहा था कि भाई आईसी कर्व पे जितने भी पॉइंट्स हैं उनसे मिलने वाली सेटिस्फैक्शन जो है वो सेम रहेगी, बट यहाँ तो ऐसा नहीं हो रहा। ए से बी में सेटिस्फैक्शन जो है वो इंक्रीज़ हुई और ए से आर में सेटिस्फैक्शन जो है वो डिक्रीज़ हो गई। तो ये जो रूल है ये यहाँ पे वॉयलेट हो गया कि भाई एक ही आईसी कर्व पे कंज्यूमर को सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलती है, यानी कि इंडिफरेंस कर्व अपवर्ड स्लोपिंग भी नहीं हो सकता। इसीलिए इंडिफरेंस कर्व हमेशा डाउनवर्ड स्लोपिंग ही होगा, ठीक। तो इंडिफरेंस कर्व अगर डाउनवर्ड स्लोपिंग है तो ही ये दोनों कंडीशंस सेटिस्फाई होंगी और तो ही इंडिफरेंस कर्व वैलिड कर्व होगा, ठीक। बच्चों आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगले वीडियो में हम प्रॉपर्टी नंबर टू डिस्कस करेंगे। Okay, bye now, take care.